पानीपत का तीसरा युद्ध। 14 जनवरी 1761 को लड़ा गया पानीपत का तीसरा युद्ध भारतीय इतिहास की एक महत्वपूर्ण लड़ाई थी। यहाँ एक सिंहावलोकन दिया गया है। पृष्ठभूमि। मुगल साम्राज्य पतन की ओर था और मराठा तथा दुर्रानी साम्राज्य अहमद शाह दुर्रानी के नेतृत्व में जैसी क्षेत्रीय शक्तियां उभर रही थी। सदाशिवराव भाऊ के नेतृत्व में मराठों ने अपने क्षेत्र का विस्तार करने और अपना प्रभुत्व स्थापित करने का प्रयास किया। युद्ध के कारण दुर्रानी साम्राज्य का भारत में विस्तार और मुगल साम्राज्य को जीतने की उनकी इच्छा। मराठों की अपने क्षेत्र का विस्तार करने और क्षेत्र पर अपना प्रभुत्व स्थापित करने की इच्छा। युद्धरत पक्ष। दुर्रानी साम्राज्य, जिसका नेतृत्व अहमद शाह दुर्रानी ने किया। मराठा साम्राज्य, जिसका नेतृत्व सदाशिवराव भाऊ ने किया। प्रमुख घटनाएं। पानीपत के पास दोनों सेनाओं में भिड़ंत हुई, जिसके परिणामस्वरूप भीषण युद्ध हुआ। मराठों की हार हुई और सदाशिवराव भाऊ मारे गए। दुर्रानी साम्राज्य विजयी हुआ, लेकिन उसे भारी क्षति उठानी पड़ी। परिणाम। इस युद्ध ने भारत में दुर्रानी साम्राज्य के विस्तार की शुरुआत की। मराठा साम्राज्य कमजोर हो गया, लेकिन उन्होंने भारतीय राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाना जारी रखा। युद्ध के कारण मुगल साम्राज्य का पतन हुआ और क्षेत्रीय शक्तियों का उदय हुआ। नतीजे। इस युद्ध के भारतीय राजनीति, संस्कृति और समाज पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़े। इसने भारत में दुर्रानी साम्राज्य के विस्तार और मुगल साम्राज्य के पतन की शुरुआत को चिह्नित किया। इससे मराठों, सिखों और अन्य क्षेत्रीय शक्तियों का उदय हुआ। हताहत एवं क्षति। अनुमानित मृत्यु संख्या तीस हजार से चालीस हजार सैनिक। मराठा साम्राज्य को भारी क्षति हुई, जिसमें उनके नेता की मृत्यु भी शामिल थी। पानीपत के तीसरे युद्ध के कारणों को संक्षेप में इस प्रकार बताया जा सकता है। एक, क्षेत्रीय महत्वाकांक्षाएं। अहमद शाह दुर्रानी भारत में अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था और मुगल साम्राज्य को जीतना चाहता था। दो, मराठा विस्तार। सदाशिवराव भाऊ के नेतृत्व में मराठों ने अपने क्षेत्र का विस्तार करने और क्षेत्र पर अपना प्रभुत्व स्थापित करने की कोशिश की।
तीन मुगल पतन। मुगल साम्राज्य पतन की ओर था, जिससे एक शक्ति शून्यता पैदा हो गई जिसे दुर्रानी साम्राज्य और मराठा दोनों ने भरने का प्रयास किया। चार आर्थिक हित। क्षेत्र के व्यापार मार्गों और संसाधनों पर नियंत्रण एक महत्वपूर्ण कारक था। पाँच धार्मिक मतभेद। दुर्रानी साम्राज्य मुस्लिम था, जबकि मराठा हिंदू थे, जिसके कारण धार्मिक तनाव पैदा हुआ। छह सत्ता संघर्ष। यह युद्ध दुर्रानी साम्राज्य, मराठों और मुगल साम्राज्य के बीच सत्ता संघर्ष था। सात क्षेत्र की रक्षा। दोनों पक्ष अपने क्षेत्र की रक्षा करना तथा अपने प्रभाव का विस्तार करना चाहते थे। आठ व्यक्तिगत महत्वाकांक्षा। अहमद शाह दुर्रानी और सदाशिवराव भाऊ की व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाएं थीं और वे स्वयं को प्रमुख शासक के रूप में स्थापित करना चाहते थे। नौ ऐतिहासिक प्रतिद्वंद्विता। इस युद्ध को दुर्रानी साम्राज्य और मराठों के बीच ऐतिहासिक प्रतिद्वंद्विता से भी बढ़ावा मिला। दस भूराजनीतिक कारक। युद्ध भूराजनीतिक कारकों से प्रभावित था, जिसमें सिखों और रोहिल्लाओं जैसी अन्य क्षेत्रीय शक्तियों की भागीदारी भी शामिल थी। पानीपत के तीसरे युद्ध का परिणाम अहमद शाह दुर्रानी के नेतृत्व में दुर्रानी साम्राज्य की निर्णायक जीत थी। यहाँ मुख्य परिणाम दिए गए हैं। तत्काल परिणाम। एक मराठा पराजय। मराठा पराजित हुए और उनके नेता सदाशिवराव भाऊ मारे गए। दो दुर्रानी विजय। दुर्रानी साम्राज्य विजयी हुआ, लेकिन उसे भारी क्षति उठानी पड़ी। तीन मुगल पतन। मुगल साम्राज्य और अधिक कमजोर हो गया, जिससे क्षेत्रीय शक्तियों के उदय का मार्ग प्रशस्त हुआ। दीर्घकालिक परिणाम। एक दुर्रानी विस्तार। दुर्रानी साम्राज्य ने भारत में अपने क्षेत्र का विस्तार किया, लेकिन उनका शासन अल्पकालिक था। दो मराठा पुनरुत्थान। मराठा पुनः संगठित हुए और भारतीय राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते रहे। तीन क्षेत्रीय शक्तियों का उदय। इस युद्ध ने सिखों, रोहिल्लाओं और अन्य क्षेत्रीय शक्तियों के उदय की शुरुआत की। चार मुगल साम्राज्य का पतन। मुगल साम्राज्य का पतन जारी रहा और अंततः यह ब्रिटिश संरक्षित राज्य बन गया। पाँच भारतीय राजनीति और संस्कृति पर प्रभाव। इस युद्ध का भारतीय राजनीति, संस्कृति और समाज पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा, जिसने भारतीय इतिहास की दिशा को आकार दिया। हताहत एवं क्षति। एक अनुमानित मृत्यु संख्या तीस हजार से चालीस हजार सैनिक। दो मराठा क्षति। मराठों को भारी क्षति हुई, जिसमें उनके नेता सदाशिवराव भाऊ की मृत्यु भी शामिल थी।
तीन दुर्रानी क्षति। दुर्रानी साम्राज्य को भी भारी क्षति हुई, जिससे भारत में उनकी स्थिति कमजोर हो गई।